Guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे Stretch Marks के बारे में कि भाई ये क्यों हो जाती हैं, किन को ज़्यादा होती हैं, या इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, या जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, नहीं कर सकते, सबको समझेंगे इस वीडियो में। देखते रहिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं यहाँ पे दोस्तों स्ट्रैच मार्क। नाम से क्लियर है, स्ट्रेच मतलब कि आपकी स्किन स्ट्रेच हो जाएगी तो Stretch Marks आ जाएंगे। स्ट्रेच कब होती है स्किन? भाई किसी का वजन अगर बढ़ेगा, मान लो पेट है, उसको आप फुला दोगे अंदर से तो स्किन स्ट्रेच हो जाएगी। उसके अंदर मोटापा आ गया तो भाई स्किन खिंच जाएगी, तो वो स्ट्रेच हो गई है। अब ये बहुत दिनों तक होगा तो स्किन के अंदर मार्क्स भी आ जाते हैं। जाहिर सी बात है Stretch Marks ही होता है। तो वेट बढ़ने के कारण Stretch Marks होते हैं या प्रेगनेंसी। भाई प्रेगनेंसी में तो यही होता है, फीटस पेट में आया और फूलने लगता है पेट महिला का नौ दिन नौ महीने तक। पेट जब इतने दिनों तक फूला रहेगा, स्ट्रेच रहेगा, तो मार्क्स आ ही जाएंगे। क्योंकि जब पेट फूला और अब डिलीवरी हो गई है तो अब वो स्किन फिर से आ गई, तो मार्क्स तो रहेंगे ही ना, मार्क्स एकदम से गायब नहीं होंगे। तो Stretch Marks सिर्फ और सिर्फ प्रेगनेंसी या ओबेसिटी में बढ़ते हैं, इसके अलावा तीसरा कोई कारण नहीं, ठीक है, मोटापा और ये सब। तो अब ये इसके कारण तो समझ लिया, अब इसको समझते हैं कहाँ कहाँ हो सकता है। कई लोगों में ये डिमांड रहती है कि भाई कि बताइए कहाँ कहाँ हो सकता है। तो भाई देखो, बटक्स पे हो सकता है, आदमी के पेट पे हो सकते हैं, थाइस पे हो सकते हैं, या महिलाओं के ब्रेस्ट पे भी हो जाते हैं। कई बार क्या होता है, महिलाओं के ब्रेस्ट बहुत बड़े हो जाते हैं और फिर कुछ ट्रीटमेंट लेती हैं तो उनको छोटे हो जाते हैं, तो वो Stretch Marks आ जाते हैं। भाई स्किन खिंच रही है, स्ट्रेच हो रही है, ठीक है, बूब्स लटक रहे हैं, ब्रेस्ट लटक जाता है, तो उसमें भी आ जाते हैं। तो ये कुछ इसके साइड्स होती हैं कहाँ कहाँ आ सकता है। तो आप समझेंगे भाई Stretch Marks कितने तरह का होता है। ये दो तरह का होता है। पहला होता है दोस्तों यहाँ पे स्टेरा रुवेरा। स्टेरा रुवेरा में क्या होता है कि ये जो Stretch Marks होते हैं लाल कलर के होते हैं, लाल कलर के होते हैं और मोटे मोटे होते हैं, बहुत बड़े बड़े दिखते हैं, लाल लाल। और इन इस कंडीशन में अगर ट्रीटमेंट दिया जाए तो ये ख़त्म बहुत जल्दी हो जाते हैं, ठीक है। अभी क्या होता है कि अब ये मैच्योर्ड हो जाते हैं, दूसरी कंडीशन डेवलप हो जाती है। आपने इलाज नहीं लिया, बहुत दिनों तक ऐसे घूमते फिरते रहे, अब ये डेवलप हो जाएंगे, मैच्योर हो जाते हैं, तो क्या होता है पतले पतले हो जाते हैं, सफ़ेद सफ़ेद, तो इसे क्या बोलते हैं, स्टेरा एल्वा। तो ये सेकेंड टाइप का होता है। तो इस कंडीशन में इलाज करने पे थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये भी ठीक हो जाता है, ठीक है। तो अब ये जो Stretch Marks हैं, कई बार देखा गया है जेनेटिकल भी होते हैं, बहुत कम होता है लेकिन जेनेटिकल भी होता है। कई लोग कहते हैं भाई हमारा तो वजन नहीं बढ़ा फिर भी हमको हो गया, कई जगह पे एक आध जगह पे दिख जाता है, तो वो जेनेटिकल कारण भी होता है। बट मेन कारण है स्किन का स्ट्रेच होना। कई लोग बहुत दिनों तक खाते पीते रहते हैं, पड़े रहते हैं मस्त, उनका पेट फूल रहा है तबीयत से और उनके जांघों में सब दिखने लगते हैं, तो उसमें अब ये इसका करें क्या? तो यहाँ पे चाहे वो ओबेसिटी की वजह से Stretch Marks आए हों, चाहे प्रेगनेंसी की वजह से आए हों, दोनों में इसका ट्रीटमेंट और इसका प्रिवेंशन सेम ही होता है। देखो इसका प्रिवेंशन पहले समझ लो आप। अगर किसी को ऐसा लगता है भाई वो मोटा हो रहा है या प्रेगनेंसी है, तो क्या होता है, ये हो क्यों जाते हैं कि देखो स्किन के अंदर होते हैं क्या, कोलेजन और जो इलास्टिन फाइबर्स होते हैं। अब ये इलास्टिन क्या होता है, इलास्टिन का क्या काम है भाई, नाम से क्लियर, ये इलास्टिक की तरह वर्क करता है, हमारी स्किन को चौड़ा करने में मदद करता है, मतलब कि उसको खींचने में मदद करता है। कोलेजन क्या होता है, उसको जुड़ने में मदद करता है। तो जब बहुत दिनों तक स्किन स्ट्रेच रहेगी तो ये दोनों के दोनों टिश्यू जो है ख़राब हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं कि फट जाते हैं, कोई काम के नहीं बचते हैं। तो जो स्किन ऐसी थी तो उसको कोलेजन पास लाएगा, तो ये ख़राब हो गया तो वो पास नहीं आ पाएगी, तो वो ऐसे ढीली रह जाएगी, ठीक है। तो ये कारण होता है भाई, ये टिश्यू डेवलप डैमेज हो जाते हैं कोलेजन और इलास्टिन। तो अभी क्या होता है कि जब भी किसी व्यक्ति को Strech Marks आते हैं तो उसका पहला काम ये है कि उसको मॉइस्चराइजर का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, स्किन को नरिश करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि स्किन ऑलरेडी वहाँ पे इंजर्ड हो चुकी है, वो दिख नहीं रहा है लेकिन इंजर्ड हो चुकी है अंदर से, टिश्यू डेवलप डैमेज हो चुका है, तो उसको नरिश करना ज़रूरी है। आप नरिश नहीं करोगे तो टिश्यू और ज़्यादा वीक हो जाएगा और ज़्यादा खिंचता चला जाएगा। तो पहला काम है मॉइस्चराइजर करना। उसके बाद है दोस्तों यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा पीना, डिहाइड्रेट नहीं रहना, डिहाइड्रेट जितना रहोगे स्किन के स्ट्रेच उतने ही बढ़ेंगे। तो पानी 203 लीटर डेली पीना है। उसके अलावा विटामिन्स का यूज़ कर सकते हो ओरली या और टॉपिकल, खा सकते हो तो खा लो और लगा सकते हो तो लगा भी लो। मल्टीविटामिन्स का यूज़ करना ही करना है, ठीक है। ड्राइनेस से बचना है। ड्राइनेस के कारण क्या होता है कि खुजली वगैरह होने लगती है Strech Marks पे, तो जैसे ही चमड़ी सूखेगी तो आप खुजाओगे, तो जो वो स्ट्रेच और बढ़ेंगे। तो ड्राइनेस से बचना है। वहाँ पे आप कोई भी मॉइस्चराइजर लगा सकते हो, तेल लगा सकते हो, कोकोनट का तेल लगा सकते हो, कास्टर ऑयल लगा सकते हो। और ज़्यादा आपको जानना है, बहुत अच्छा नुस्खा है, आप कोई भी कास्टर ऑयल ले लो और उसके अंदर विटामिन ई का कैप्सूल आता है, एवियन वगैरह, उसको फोड़ के उसको मिक्स करके लगाना है कहाँ पे, Strech Marks पे, और ये स्ट्रैच मार्क गायब हो जाएंगे। 7 से 8 दिन लगाओगे आप, गायब हो जाएंगे, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया है पहले कि अगर वो स्ट्रैच मार्क रेड वाला है, मतलब कि स्टीरा रोवेरा वाला कंडीशन है, तब अगर आप इसको लगाते हो तो आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। अगर ये थोड़ा मैच्योर हो गया, वाइट हो गया, पतला पतला हो गया, स्टीरा एल्बा हो गया है, तो थोड़ा टाइम लग सकता है। तो एक ही इलाज है, आप घर पे कर सकते हो भाई। उसको आपको अपनी स्किन का ख्याल रखना है, उसको बार बार आपको देखना है, मॉइस्चराइज करना है, नरिश करना है, विटामिन खाना है, विटामिन लगाना है और ड्राई नहीं रखना है। गर्म पानी से तो बिल्कुल नहीं नहाना, गर्म पानी से नहाते तो त्वचा और खिंचती जाती है, ठीक है। तो गर्म पानी से नहीं नहाना, गुनगुने पानी से नहाइए। उसके अलावा आप चाहो डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखा सकते हो। डर्मेटोलॉजिस्ट यहाँ पे कई तरह की थेरेपी का इस्तेमाल करता है भाई, रिच प्लेटलेट थेरेपी होती है एक, वो भी यूज़ कर सकते हैं, और कई तरह की दवाइयाँ, इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जा सकता है। बट अगर आप घर पे ये कास्टर ऑयल और विटामिन ई लगाओगे, आपको 100% रिजल्ट मिल जाएगा Strech Marks में, चाहे वो प्रेगनेंसी के बाद हो, चाहे आपने वेट गेन कर लिया था, अब आपका वेट नॉर्मल हो गया तब आ गए हों, कैसे भी Strech Marks हो वो ठीक हो सकते हैं। सो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करो, नए हो चैनल पर तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।